नमस्कार आप देख रहे हैं पुलिस वाला वैब नियूज मैं हूँ आपके साथ हर्शता मिश्रा विश्व स्वास्त संगठन की गायडलाइन की तहथ मुरत्कों के परिजनों को मौवजा देने का प्राव धान है वहीं उन्होंने सरकार पर कोरोना के मरीजों की जंख्या छपाने का भी आरोप लगाया है उन्होंने कहा सरकारी अस्पतालों में जहां मरीजों को इलाज नही मेरा मुद्दा है कि जो कोरोना संक्रमित लोग हुए हैं उनको एक तो मुआपजा दिया जाए हमारी सरकार ने पहले गोशना की थी कि हर मनने वाले व्यक्ति को चार लाख रुपे प्रति व्यक्ति को दिये जाएंगे अभी मेरी जानकारी कि अनुसार किसी व्यक्ति को कोई भी मुआपजा नहीं दिया गया और ये मुद्दा नहीं है सीधे तरीके से एक सरकार पर आरोप है मेरा कि जितने भी मृतक हैं करोना संक्रमेंट से जिनकी मृत्ति हुई है उन सब को 4-4 लाख रुपे का मुआपजा दिया जाए और ये सरकार की कुछ की खुद की गोश्रा है कि जितने भी मृतक रहेंगे उनको 4-4 लाख रुपे दिये जाएंगे क्योंकि 4-4 लाख रुपे सरकार नहीं देना चाहती है जिलापरसासन को निर्देश है कि इन आकणों को छुपाया जाए आकणों के साथ हेरा फेरी हो रही है और करोना संक्रमेंट से जितने लोगों की मृत्ति हो रही है वो आकणे जो जागर किये जा रहा है पूरता सत्त नहीं है अभी जाच के अंदरों को ये निर्देश है जिलापरसासन की तरफ से ऐसा मेरे संग्यान में आया है मेरे सूत्रों से कि जो लोग जाच कराने जाए उनको लिखित में अगर पॉजिटिव है या नहीं है तो लिखित में उनको नहीं दे रहे है और अगर कोई संक् है किसी व्यक्ति को और उसकी अगर मिरत्ति होती है तो उसके आंकड़े भी उजागर नहीं कर रहे हैं तो मेरा जिलाप प्रसासन पर आरोप है कि ये आंकड़ों की जादुगरी बंद करें मानवी शम्मेद्राव को ध्यान में रखते हुए जो भी व्यक्ति जाच कराने करीए कि लगातार पूर्णा पर इस अच्छा काम करते हैं फिर आपने इस तरह का आरोप के लगा है ये आरोप मैंने इसलिए लगाया कि मेरे करीबी कई लोग जो जाच कराने के लिए जब जाच के अंदरों पर गए तो उनका राइस्टेशन नहीं किया गया उनको बरवल जाच करताओं के दुआरा बोल दिया कि आप पोजेटिव हैं या निगेटिव हैं जब उनूने कहा कि हमें लिखट में चाहिए तो उनूने कहा कि आपको लिखट में जवाब आजाएगा या आपके मॉबाईल साजाएगा सुशना आ Capital लेकिन आज तक कोई भी उनको कोई की तोसना नहीं आई और अगर वह कल दुबहराख बीमार होते हैं कि किसी डॉक्तर के पासलाज के लिए जाते हैं और वो बताते हैं कि हमने कारोना की जाज ٌच करायी थी दॉक्तर कहता है कि आप पहले हमें उसका प्रमाण तो उनके पास कोई भी प्रमाण उपलब्द नहीं होता क्योंकि जाँच करता अधकारी लगवाश सतर परसंट लोगों को जो भी जाँच हुई है उसके प्रमाण देने से बच रहें अब यह तो मेरा जिला परसासन पर आरोप है चुकि यह मामले जिला परसासन की अनमित्ता की वज़े से आए हैं लेकिन मेरा मानना यह है जिला परसासन उन्हीं चीजों में अनमित्ता कर सकता है जहां जिला सरकार हैं उनको इस तरीके की हिडन निर्देश देके रखती है अगर कोरोना संक्रमन से मिरत्य उदर अगर बढ़ती है तो हमें ज़्यादा ज़्यादा मुआपजा ना देना पड़े इसलिए एक ही वेक्ति के तीन-तीन बार रेजिटेशन किये जा रहे हैं और उसकी बदले में जो दो लोग थे उनके रेजिटेशन चुपाए जा रहे है